हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने लीगल चैनल soch Par Prahaar में। मैं हूं advocate sunny sharma और दोस्तों आज की इस वीडियो में एक ऐसे मुद्दे पर बात करने वाला हूं जो कि वैवाहिक मामलों में लगभग सभी के सामने आता है। देखिए, पत्नी जब घर से चली जाती है और आप लोगों के बीच में कटुता इतनी बढ़ जाती है कि आपको कंफर्म हो जाता है कि मेरी वाइफ मेरे पे एफआईआर करेगी या वाइफ की तरफ से खुला धमकी दी जा रही होती है कि भाई आप हमारी बातों को मानो ये वरना हम एफआईआर करेंगे। तो दो धाराएं ऐसी होती हैं 498A और 406 IPC जो जनरली एफआईआर में आपको मिलती ही है। 498a IPC होता है कि आपने और आपके परिवार वालों ने उस पर मेंटल और फिजिकल क्रुएल्टी की है, और साथ ही जो 406 IPC होता है क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट, ये होता है कि आपने उसके कुछ आर्टिकल्स स्त्री धन के या ज्वेलरी वगैरह अपने पास रख ली है और उसको अपने प्रयोग में ले लिया है या फिर आप उसको वापस देने से मना कर रहे हैं। तो ये चीज़ होती है 406 IPC में। तो दोस्तों ये आपको एफआईआर में मिलती मिलती है। दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको एक ऐसा जजमेंट बताऊंगा जिसमें ये दोनों ही चीज़ें थी, 406 और 498 IPC, और इन दोनों में ही पति को राहत मिली और ये माना गया कि ना तो 406 IPC बनता है ना तो 498 IPC बनता है। तो यदि आपके मामले में भी इस प्रकार के इंग्रेडिएंट्स मौजूद हैं तो आपको भी इस जजमेंट का पूरा पूरा लाभ मिल सकता है। वीडियो में आखिरी तक बने रहिएगा और यदि आपने अभी तक भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल पर जरूर क्लिक कर लें। दोस्तों मैं आपको बताता हूं सबसे पहले यहाँ पे 406 IPC। कई लोग ये समझते हैं कि ज्वेलरी रखने के लिए 406 IPC होता है, नहीं, 406 IPC होता है क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट, यानी कि आपने यदि किसी का सामान अपने पास रखा और उसको या उसका रूप बदल के अपने उपयोग में ले लिया और जब वो आपसे वापस मांगता है तो आपने उसको वापस करने से मना कर दिया। ऐसा कोई भी सामान हो सकता है, जरूरी नहीं ज्वेलरी, कोई डॉक्यूमेंट्स भी हो सकते हैं, कोई पावर ऑफ अटॉर्नी भी हो सकती है, कुछ कोई और सामान भी हो सकता है। तो ऐसे मामले में 406 IPC लगता है। तो इस मामले में भी 406 IPC था और जो पति था वो इसकी Quashing के लिए गया था कर्नाटका हाई कोर्ट में। तो दोस्तों इस मामले में भी यही था, 406 IPC लगा हुआ था, लेकिन कोर्ट ने माना कि यहाँ पर इस मामले में 406 IPC के इंग्रेडिएंट्स मौजूद नहीं है। कैसे? क्योंकि 406 IPC के लिए जरूरी होता है कि पति ने कोई सामान रख लिया हो और फिर उसको अपने यूज में ले लिया हो। ऐसा कहीं पे भी साबित नहीं होता है, ऐसा कहीं से भी स्पष्ट नहीं होता है कि पति ने ऐसा कुछ किया था, ना ही ऐसा साबित होता है कि जो है पति ने उसका सामान लौटाने से मना कर लिया, इसलिए 406 IPC नहीं बनता है। 1997 में दोनों की शादी हुई थी। शादी के बाद पत्नी ने पति के साथ रहना प्रारंभ कर दिया था और वो उसके साथ मैट्रिमोनियल होम में ही रही। कुछ समय के बाद पत्नी ने एलिगेशन लगाया कि वो उसके साथ मिसबिहेव करता है। कोर्ट ने कहा कि भाई ये पूरी तरह से वेग एलिगेशन है और ऐसा एलिगेशन है कि इस पर शक भी नहीं किया जा सकता कि ऐसा हुआ होगा। साथ ही कोर्ट ने यह भी कहा कि इन्वेस्टिगेशन के दौरान पत्नी ने जो अपनी स्टेटमेंट दी है उसमें भी दोनों ही धाराओं के कोई भी इंग्रेडिएंट्स मौजूद नहीं है। तो दोस्तों 498 IPC के लिए क्रूएल्टी आवश्यक है। वो क्रूएल्टी कैसी होगी? खाली कहने से नहीं हो जाएगी कि इसने मेरे साथ मिसबिहेव किया या मेंटल टॉर्चर किया और फिजिकल टॉर्चर किया।
आपको वो मेंटल टॉर्चर, वो फिजिकल टॉर्चर किसी माध्यम से कोर्ट के सामने लाना पड़ेगा, दिखाना पड़ेगा, अपना कोई मेडिकल रखना पड़ेगा। यदि मेंटल टॉर्चर हुआ है तो उसके कुछ ना कुछ सबूत तो आपको कोर्ट को देने होंगे, कुछ ना कुछ चीजें ऐसी लिखनी होंगी। क्योंकि देखिए, जो भी Quashing पर विचार कर रहे हैं उनके सामने ऐसे पता नहीं कितने मामले पूरी लाइफ में आ चुके हैं, तो क्या उनको पता नहीं चलेगा कि कौन सा मामला फेक है और कौन सा मामला जेन्युइन है? तो वो लोग गेस कर लेते हैं, जब जेन्युइन होता है उनको अलग पता चल जाता है। ठीक है, कई बार होता है कि निर्णय करने में कई बार ऐसा हो जाता है कि हमें लगता है कि भाई हमारे अपोजिट निर्णय हो गया, हमारे अगेंस्ट निर्णय हो गया, गलत निर्णय हो गया, लेकिन अधिकतर ऐसा नहीं होता है। कोर्ट को पता रहता है कि कहां पर ट्रायल चलाने की आवश्यकता है और कहां पर इसको क्वैश कर दिया जाना चाहिए। तो अगर एफआईआर ऐसी है कि वहां पर धाराएं तो लगी हैं लेकिन सारी चीजें ऐसी लिखी हैं कि वो धाराएं उस पर बैठती नहीं है, फिट नहीं बैठती है, तो ऐसे मामलों में FIR Quashing के चांसेज काफी रहते हैं। और इस मामले में भी 406 और चार सौ अट्ठानवे ए IPC दोनों को क्वैश कर दिया गया। दोस्तों, इस जजमेंट का लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां जाकर के आप इस पूरे मामले को जान सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में नई लीगल जानकारी के साथ मैं आपसे फिर मिलता हूं, तब तक के लिए good bye and thank you for watching, take care.